तो इस सेक्शन में मैं आपको बताऊंगा कि पाइथन के तुरू आप किसी भी टेक्स्ट की गिवन टेक्स्ट की या फिर इंपोर्टेट टेक्स्ट की अगर स्पेलिंग आपको चेक करनी है तो आप कैसे कर सकते हो ठीक है देखो यह इसलिए जरूरी है क्योंकि कई बार जब आप मशीन लर्णिंग पे या पाइथन पे स्पीज रिगर्गनीशन के सौफ्टर बनाओगे या फिर किसी भी चीज को इंपोर्ट करोगी जिसका करेक्ट आउटपुट बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह सब कुछ एक डेटा साइंस को बिलॉंग करता है ठीक है और डेटा प्रोग्राम बताऊंगा इस प्रोग्राम के थूँ आप किसी भी टेक्स्ट किसी भी वर्ड फाइल किसी का भी आप स्पैलिंग चेक कर सकते हूं उससे पहले आपको यह जाना जरूरी है कि स्पैलिंग मिस्टेक दू तरीके की होती है ठीक है पहला तरीका होता है कि स्पैल मतलब C का आप हो गया लेकिन इससे understood हो रहा है कि यह M A C H है ठीक है मैं देखो इस पर एक example लेकर दिखाता हूं आपको जैसे की M A C I N E इससे क्या proof हो रहा है अपने यह proof कर सकते हैं कि हाँ यह machine होगा है अब अगर यहां पर मैं लिख दूँ अब इससे आप क्या proof करोगे इससे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है न यह दो mistakes होती है ठीक है यह दोनों mistakes को लेके हम एक observe करते हैं sentence को मिलाके तो python जो होता है वो एक प प्रोग्राम को अपन करेंगे एक python library है जिसको कहते हैं text blob ओके तो चलो फटाक से मैं coding स्टार्ट करता हूं इसकी तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा यह मैंने यहां पर लिख दिया है इस spelling correction with python ठीक है और क्या क्या हम करेंगे अब यहां पर आ जाओ सबसे पहला काम आपको है आपको import करना है किसको text ब्लॉब को तो text ब्लॉब एक बहुत बड़ा library है तो उसके अंदर मैं केवल एक text ब्लॉब का जो simple concept होता है उसको import करने वाला हूं तो मैं यहां लिखता हूं from और यह देखो यहां पर लिखता हूं text ब्लॉब यह देखो यह नहीं आया ठीक है इस पैनिंग बिल्कुल यह बिल्कुल नहीं आया क्योंकि यह मेरी researching machine नहीं है तो जब आप अपने system पे करोगे ना तब भी आपको यह error आएगा तो इसके लिए आपको क्या करना है obvious मैंने सब कुछ बताया हुआ है अब आपको करके देखते हैं क्योंकि यह देखो यह लेनी रहा है पाइलेंस अभी इसको मतलब यह कुछ नहीं है और simple यहां पर लिखो pip install हमको install करना है इस लाइब्रेरी को अपने system पे ओके अब यहां पर लिखो टेक्स्ट ब्लॉब ठीक है और कुछ नहीं बस एंटर का बटन दबादो यह automated install हो जाएगा इस पर इसको install हो गया collecting downloading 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 यह देखो यह हो गया यह बाहर आ गया ठीक है अब यह डिपेंड करेगा आपके system के रैम के उपर कि कितना तेजी से आपका system का रैम प्लस इंटरनेट वर्क कर रहा है तो हो सकता है जैसे इसको तीन सेकंड लगा है ना आपको हो सकता है कि एक मिनिट लग जा यह भी हो सकता है रैम पे डिपेंड करेगा और नेट कनेक्शन पर डिपेंड करेगा तो कंफ्यूज मद होना कहीं स्टक हो जाता है अटक जाता है तो ऐसा मद सोचना कि यह यह तो नहीं हो रहा है ऐसा कुछ नहीं होगा ही होगा ओके तो यह हो गया install अब मैं वापिस आता हूं और यह देखो इस से error जो था य नहीं आएगा ठीक है capital T लिखो यह देखो आ गया ठीक है मैं इस library को इसमें से सब library को install कर ले रहा हूं इसमें अब इसको call करके अब कुछ-कुछ word pass करते हैं इसमें तो एक word pass करने के लिए सबसे पहले मैं एक variable बना लेता हूं एक words नम का variable बना लेता हूं इसके अंदर एक list में दो या तीन word pass करता हूं ठीक है तो जैसे मैं पहला वाला word pass कर देता हूं data और sc आई गायप कर देता हूं ence ठीक है एक यह word हो गया एक और word ले ले लेता हूं मैं मैं यहां पर ले लेता हूं m a c छोड़ देते हैं h i a n नहीं कर देते हैं महीन ठीक है यह महीन हो गया machine learning का और learning में भी कर लेते हैं l e a r n i n कर देता हूं ठीक है एक और word ले लेता हूं अच्छा क्या ले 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 यहां पे यहां पर ले ले लेते हैं d ie c asap p t छोड़ देते हैं higho n a r o कि ठिक्ए ऐसे दो-3 वर्ट अपर ने ले लिए अब देखते हैं कि इसको correct करता है कि नहीं है उकिए अब इन सब वर्ड को आपको करेक्ट करने के बाद एक लिट में सेव करवाना तो पड़ेगा ठीक है उसी को आप प्रिंट कर देना तो यहाँ पर एक वर्ड नाम से वर्ड नाम से आप एक वैरियेबल बना लो और इसके अंदर ब्लेंक लिस्ट को लिमिटेट कर दो ठीक है अब मैं यहाँ पर लूप चलाता हूँ ताकि एक-एक करके वो spelling को यह जो text blob library है यह चेक करते जाए ठीक है तो यह मैंने python पर भी बताया हुआ है looping बहुत easy है iteration बहुत easy है for i आप यहाँ पर कुछ भी variable ले सकते हो a b c d e f g h कुछ भी लेकिन i जो होता है वो loop के लिए ही बना है आप समझो commonly i का ही use करते है i in words ठीक है मैं उसको iterate कर रहा हूँ मैं उसको बोल रहा हूँ कि for i in words मुलब एक-एक चीजों को खोजो ठीक है और खोजने के बाद ठीक है for loop लग जाता है मतलब वो iteration शुरू हो जाता है अब खोजने के बाद आप करोगे क्या आप खोजने के बाद ये करोगे कि जो भी आपको word मिलता है वो word पे एक-एक करके आप उसको यहाँ पे append करते जाओगे मतलब words जो है ना words में append करते जाओगे और corrected words में सेव करते जाओगे clear जैसे data मिला ओके है save कर दिये science में i मिल गया आपको dictionary के इसाप से text globe के इसाप से एक dictionary है तो आप यहाँ पे save करते जाओगे उसको मैं अब यह command देने वाला हूँ तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा इसमें save करवाना है corrected word में so c o r r यहाँ गया corrected word अब यहाँ पर लिखो आप dot append ठीक है और append कौन सा append कहां से लेगा source को वो लेगा text blob ठीक है और उसमें चलाएगा loop तो मैं यहाँ कर देता हूँ आई ठीक है वहाँ से words उठा उठा कि इस पर append करता जाएगा कि इस पर corrected words पर ठीक अब नीचे आ जाओ अगर माल लो वर्ड correct होता है तो corrected words आर इस टाइप से कुछ string पास हो जाएगी otherwise एक हो जाएगा wrong word ठीक है तो मैं यहाँ लिखता हूँ print और यहाँ पर कर देता हूँ एक string पास करता हूँ wrong word ठीक है ऐसे कर देता हूँ और यहाँ पर उस जो list है उसको पास कर देता हूँ किस पर यह वाली इसी के अंदर से words उठाएगा तो यह हो गया words ओके अब नीचे आ जाओ यहाँ पर एक और print ले लेता हूँ मैं correct word के लिए और यहाँ पर देता हूँ c o r e c t e d corrected words आर कर देता हूँ और यहाँ पर यहाँ एक colon लगा देता हूँ इसको दे देता हूँ जगा और जो words आएगा वो यहाँ पर पुटा को जाएगा simple ठीक है एक और लूप चला लेते हैं एक और लूप चला लेते हैं क्योंकि जो correct word है उसको save करवाएंगे ना अपन और फिर उसका एक end देना पड़ेगा तो मैं यहाँ करता हूँ for i in corrected word यहाँ पर condition देते हैं और print print i.correct यह आया क्यों नहीं यह एक function होता है इसका बड़ यह ले नहीं रहा है क्यों नहीं लिया यह error भी नहीं है मतलब ले लिया है लेकिन क्यों नहीं क्यों वैसा आना चाहिए उसको एक्षाल में कोई बात नहीं कोई बात नहीं end is equal to इसको मैं कर देता हूँ 8666m attractions. Dew cob face चोड़ो इस पर चोड़ो इस पर चोड़ो इस पर छोड़ू को घंजूर्ड टो यह यहां पर मेरा Roll रोड आ घया यहां पर मेरा-corrected-ward,, वह लूप चल गया है एक बार मैं इसको-डूर्न करता हूँ क्योंकि मुझे यहां पर नहीं और डाउट लग ही है यह तो अपर लूप को फिर इंडेंटेशन पर ले आएंगे ओके यह फाइनली आ गया मेरे पास मैं अब मैं आपको बता देता हूं कि यह कैसे किया इसने देखो हमने लूप चलाया है ठीक है और हम क्या कर रहे हैं एक एक चीज़ों को वन बाई वन यूज़ करके अपेंड करते जा रहे हैं तो दिखो रॉण्ड में पहला बाला कॉन सा है डेटा साइन्स मशीन ये रॉण्ड है ये बहुत रॉंग वर्ड है तो सबसे पहले लूप चलेगा ड को शो कर दिया अब आप इसको कर एक एक करके शो कराना चाहते हो ना तो आप क्या कर सकते हो यह जो लूप है ना इस लूप को indentation पे ले आओ, ठीक है, अब ok करो और ok करके वापिस इसको एक बार execute कर दो वापिस अब देखो, एक एक करके ये ले आएगा, कई बार क्या होता है, हम एक एक करके check करना चाहते हैं, तो ये देखो, ये ले आए, ठीक है, पहला wrong word कौन सा था, data science machine learning dictionary, ये वाला था, अब ये पहले क्या करेगा, सबसे पहला वाला loop के हिसाब से data science है, तो ये देखो, यहाँ पर इसमें दे दिया, corrected word are data science, ठीक है, उसके बाद फिर ये wrong word पे चला गया, अभी इसने machine learning को print नहीं किया, ये फिर से wrong word पे गया, data science को हो देखा, correct हो गया है, machine learning बचा है, machine learning पे गया, उसके इसमें data science ओ देटा आप इसमें उठाया, data science सच वडर वर hakk वरी ओडλιंग को अब डिक्षनेरी बचा है, तो ऑनरी और दिक्षनेरी मैं ऋठाया, data science, machine चलाते हो ठीक है तो वन बाय वन वन ये चेक होना शुरू हो जाएगा अगर आप इसको इंडेंटेशन से बाहर कर दोगे तो एक साथ सब कुछ को प्रिंट कर देगा यहां पर लाके ठीक है तो अब यह डिपेंड आप पर करेगा कि आप किस तरीके से अपने आउटपुट क लेना चाहते हो उसको कहीं पूट करना चाहते हो तो कैसे पूट करना चाहते हो एक साथ करना चाहते हो या वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप करना चाहते हो ठीक है तो आई थिंक आपको ये समझ में आगया होगा कोड बहुत चोटा सा प्यारा सा कोड है इंपोर्ट करना रहेगा तो सिंपल इंपूट बॉक्स देखे इंपोर्ट कर लेना वहाँ पर आप पांडास के तुरू जाना और पांडास लाबिरी के तूँ और टेक्स्ट फ चल ठीक है ओके